अस्सलाम वालेकुम एक बार फिर मैं आपको welcome करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो जो आज का जो वीडियो रहने वाला है क्लास 11th के रिलेटेड, जो कि एज़ पर डिमांड मैंने ये वीडियो बना दिया है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो 30% रिलैक्सेशन मिली है 11th को भी, कश्मीर हो या जम्मू, तो एज़ पर क्या डिस्ट्रीब्यूशन रहेगी उनको मार्क्स में, तो इसके रिलेटेड हम आज बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं आप सभी लोगों को, इस चैनल पे अगर आप पहली बार विज़िट कर रहे हो तो इस चैनल के माध्यम से हम आपको jkbose से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है, हमारी इस यूट्यूब चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पे भी ऑन कीजिए, क्योंकि जब भी हम कोई नया वीडियो बनाए उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आ जाएगी, ठीक है। और ये जो वीडियो रहेगी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि बहुत ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो पर्सनली मैसेजेस कर रहे हैं कि सर 11th के मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन पे एक वीडियो बनाओ ताकि हमें पता हो कि हमने कितने अटैम्प्ट किए और कितने मार्क्स हमको हासिल हो गए, ठीक है। तो इसकी ये जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है। चलो जी वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या है डिस्ट्रीब्यूशन मार्क्स वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करेंगे मैथमेटिक्स के, इंग्लिश के या फिर फिज़िकल एजुकेशंस की, तो यहाँ पर मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। यहाँ पर मैंने फ़िज़िकल एजुकेशन इसीलिए ली है क्योंकि इसमें प्रैक्टिकल्स होते हैं, इसलिए आपको थोड़ी सी वीडियो जो है वो समझ में आ जाएगी, ठीक है। मार्क्स किसके हिसाब से दिए गए हैं आपको पहले ही अंदाज़ा होगा कि आपको क्या मतलब कि 30% रिलैक्सेशन मिल गई थी, तो उसी के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको कितने मार्क्स अटेम्प्ट करने थे और कितने आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं अगर मैं बात करूंगा 30 मार्क्स आपको पास मार्क्स है। अगर आपने 21 मार्क्स अटेम्प्ट किए तो आपको पास किया जाएगा, क्योंकि 30% आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा अगर आपने 21 एक्यूरेट पास किए होंगे। तो इसकी रिलेटेड क्या वीडियो रहेगी, सबसे पहले अगर हम मैथमेटिक्स की बात करेंगे, यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि 70% अगर आपने अटेम्प्ट किए हैं तो आपको जो मार्क्स मिलेंगे वो 100 में से 100 मिलेंगे। तो इसी तरीके से अगर हम thirty sixty three marks attempt करेंगे तो आपको 90 मार्क्स मिल जाएंगे। इसी तरह अगर आपने 56 किए हैं तो आपको 80 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने 49 किए हैं तो आपको 70 मार्क्स मिलेंगे। इसी तरह अगर आपने 42 मार्क्स अटैम्प्ट किए हैं आपको 60 मिलेंगे। अगर 35 मार्क्स अटैम्प्ट किए हैं आपको 40 मिलेंगे। तो इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर देखेंगे आपने 30 मार्क्स अटैम्प्ट किए हैं आउट ऑफ 100 में से, थर्टी मार्क्स अटैम्प्ट किए हैं तो आपको मिल जाएंगे फोर्टी टू मार्क्स, ठीक है। ये वीडियो जो है आपको समझ आएगी इंशाअल्लाह, मैं उम्मीद रखता हूँ। तो अगर आपने ट्वेंटी मार्क्स किए हैं तो आपको ट्वेंटी एट मार्क्स जो है वो पास मार्क्स है 11th students के लिए, ठीक है। वो फिर यहाँ पर ही आपको थर्टी थ्री देंगे या थर्टी सिक्स देंगे, वो डिपेंड करता है jkbose के जो आपको मार्क्स मार्किंग करना है पेपर्स में, ठीक है ना। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे इंग्लिश की, इंग्लिश में यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन अच्छे से दिया हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पर अगर आपने फिफ्टी सिक्स किए हैं तो आपको एट्टी मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि एट्टी मार्क्स है इंग्लिश में, आपने शायद पेपर देख लिया होगा, एट्टी मार्क्स है शायद हंड्रेड है, वो आपने देख लिया होगा। तो इसके रिलेटेड अगर दूसरे में देखेंगे फोर्टी नाइन अगर आपने अटैम्प्ट की तो सेवेंटी, फोर्टी टू तो सिक्सटी, थर्टी फाइव में फिफ्टी मार्क्स मिलेंगे, ट्वेंटी एट में आपको फोर्टी मार्क्स मिलेंगे, ट्वेंटी वन में आपको थर्टी मार्क्स मिल जाएंगे। ये अगर हम फिजिकल एजुकेशन की बात करेंगे, यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, यहाँ पर मैं क्या बताने वाला हूँ आप ये थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। फिज़िकल एजुकेशन में यहाँ पर थर्टी मार्क्स से फोर्टी मार्क्स जो होते हैं वो प्रैक्टिकल्स के होते हैं, इसीलिए मैंने फिज़िकल एजुकेशन यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर मेडिकल वाले भी होंगे और नॉन मेडिकल वाले भी होंगे और आर्ट्स वाले भी होंगे, तो इसलिए आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि जिस सब्जेक्ट में मेरे को सेवेंटी मार्क्स करने थे, ठीक है ना, या सिक्सटी मार्क्स करने थे, वहाँ पर मुझे कितने अटैम्प्ट करने थे और कितने मार्क्स मिल जाएंगे। अगर आपने फोर्टी टू अटैम्प्ट किए हैं तो आपको सिक्सटी मिलेंगे, ठीक है ना। तो सिक्सटी में से मार्क्स है आपको फिजिकल एजुकेशन में, और थर्टी अगर हम बात करेंगे प्रैक्टिकल्स में, और टेन मार्क्स असाइनमेंट के होते हैं वहाँ पर। और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे दूसरी थर्टी फाइव अगर आपने अटैम्प्ट किए हैं तो आपको फिफ्टी मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। ये जो वीडियो थी ये एज़ पर डिमांड थी, मुझे उम्मीद है कि आपने ये वीडियो आ, समझ ली होगी कि ये वीडियो क्या है और कितने मार्क्स। अगर इस पर आप स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो, आराम से उठा सकते हो उसका स्क्रीनशॉट, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। तो दूसरी बात ये रहेगी आपके लिए, तो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं की है हमारे यूट्यूब चैनल, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन भी ऑन कीजिए, क्योंकि लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन आप मिस नहीं कर पाओगे। और हाँ, अगर इसके अलावा और भी क्वेश्चन है आपके, ठीक है ना, तो मुझे इंस्टाग्राम पे follow कर सकते हो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जा सकते हो। जो मुझे follow करेगा मैं उसी का जवाब दूंगा। follow ज़रूर करना वहाँ पर इंस्टाग्राम पर, और व्हाट्सअप ग्रुप भी ज्वाइन करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मिलते हैं किसी और टॉपिक पर, तब तक अल्लाह हाफिज़।